हेलो गाइज, माइनेम इज लखन एंड आई लव नेचर दोस्तों आज मैं आपको इस घने जंगन में लेके चलता हूँ अंदर बहुत मज़े आने वाले हैं इतना घेरा जंगल चारो तरफ एक मेरे हाथ में छड़ी है इस छड़ी को मैं हत्यार के रूप में भी यूज कर सकता हूँ क्योंकि अंदर यदि कोई छोटा मोटा जैनवर हुआ तो इसको मैं एक हत्यार के रूप में भी काम लूँगा यह है सेलपी इस्टिक अब घणे जंगल में लेके चलता हूँ मैं आगे चलते हैं बहुत मज़े आने वाले हैं जिस किसी भाई को भी जंगल में घुमने का सौब हो वो इस वीडियो में लाश तक देखना मैं ऐसी ऐसी जगे लेके चलूँ आपको कि आप सोच भी नहीं सकते दोस्तों आप कुछ वाई कहेंगे कि जानबर तो जंगल में बहुत कम नजर आ रहे हैं तो दोस्तों जानबर कहां से नजर आएंगे आपको कही बार बताएंगे यहां पानी की इतनी कमी है कि जंगली जानबर आपको बहुत कम चार तर्फ नजर आते हैं वाँ उधर कुछ है दूर बहुत दूर कैमेरे को जूम करते हैं रियली एक जूम करके देखते हैं जूम वाँ बिग बिग एक बहुत बड़ा नीलगाय बैठ रहते हैं इतना बड़ा इतना बड़ा वा माई गॉड जूम भी करता हूं तो हल्गा साथ दूंदला हो गया चलो आप मैं आगे लेके चलता हूं आपको क्योंकि नील गाय के वीडियो तो मैं डालता हूं और इस जंगल में वह आले नील गाय आते हैं जिनको वह मैदानी छेत करूँगा प्लीज देखते रहे ना और मेरे चैनल पर पहली बार आयो तो प्लीज इसको सब्सक्राइब जरूर से जरूर करना बहुत गहरा जंगल है बहुत घना बस यदि इसमें कोई कमी है तो दोस्तो एक ही कमी है पानी की कमी की बज़े से इसमें जानबर और पक्षी बहुत कम नजर आई आए आगको दीमा दीमा मैं आगे बढ़ूँगा जितना इसमें अंदर आगे जाते जाओँगा ऐसे ऐसी जगें मिलेंगी जा चारो तरफ से महसूस होगा कि इदर से कुछ आने वाला है इदर से कुछ आने वाला है यानि कि भै एक भै जो होता है जंगल का वो भै दोस्तों बीच-बीच में गाड़ी के हौरन की आवाज आते हैं तो समझो मैं घर से आवाज डाल रहा हूं दोस्तों इसमें अबाज जो डाली है मैंने घर से डाली है इसलिए गाड़ियों के हौरन की आवाज आ रही है मैं बहुत सारे वीडियो यहांसे बनाता हूं और आप लोगों कोड़ करता हूं और मैं चाहता हूं कि आप मेले वीडियो कि ज्ञड़ा से जदा फेशबुख पर शेयर करें और लाइक करें और जहां से मैं यह वीडियो बना रहा आप देख सकते हो यह जो एक पेड़ है पेड़ की जड़ कितनी खूबसुरत नजर आ रही है धन्वा दोस्तों लाश्ट